तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं लॉ की। जितने भी कैंडिडेट हैं या एस्पिरेंट्स हैं जो चाह रहे हैं लॉ करना या फिर करियर बनाना लॉ में, तो बिल्कुल सही जगह पे है, क्योंकि ये डेडिकेटेड चैनल है लॉ से रिलेटेड, जहां सारी जानकारी कॉलेज, कोर्स और करियर से रिलेटेड आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों मैं शेयर करना नहीं भूलना है और साथ ही साथ चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना है ताकि सारी जानकारी आपको यहीं इसी चैनल पर मिल जाए। फिलहाल आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ इस वीडियो में, हम एनएलयू त्रिची की बात कर रहे हैं। जी हाँ, त्रिची तिरुचिरापल्ली को बोला जाता है और तमिलनाडु में स्टैब्लिश्ड एनएलयू है। वैसे इसको नेशनल लॉ स्कूल कहा जाता है, लेकिन अच्छा खासा जाना माना नाम शुमार है। अभी देखिए ज़्यादा इनको एक्सपीरियंस नहीं हुआ है, 10-11 सालों का ही एक्सपीरियंस हुआ है लॉ की फील्ड में, लेकिन ये अपने रिकॉर्ड्स को मेंटेन करते हुए और इसको और अच्छा करने में प्रयास कर रहे हैं। तो जितने भी बच्चे हैं, कैंडिडेट हैं जो साउथ में जाके पढ़ाई कर रहे हैं लॉ की, उनके लिए एक अच्छा ऑप्शन ये हो सकता है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रोफाइल पे क्या बेस्ट होगा ये हम बताएं, तो नीचे Profile Analysis Form भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसको फिल करिए और हमारी टीम आपको जानकारी प्रोवाइड कराएगी, आपसे कांटेक्ट करेगी और आपको बताएगी आपके लिए क्या बेस्ट हो सकता है, है ना। तो चलिए स्टार्ट कर लेंगे। The Tamil Nadu National Law School Trichy या तिरुचिरापल्ली, इसमें सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, वही सारी चीज़ें जो मैं बता रहा था। 2012 में स्टैब्लिश्ड हुआ था। अब देखिए तमिलनाडु सरकार एक लॉ पारित करेगी, एक एक्ट बनाएगी, उस पर इसको स्टैब्लिश्ड करेगी, है ना। इसके अलावा 25 एकड़ का इनका कैंपस है। ये विलेज नबल कुत्तापत्ती नाम है, है ना, कुत्तापत्तू, तो वहाँ तिरुचिरापल्ली में ही पड़ती है और ये कनेक्टेड है हर प्रकार से। मतलब यहाँ अगर ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो चाहे रेलवेज़ की बात कर लें, रोड की, एयर कनेक्टिविटी, सारी कनेक्टिविटी अवेलेबल है, तो बच्चों को ज़्यादा समस्या ऐसी नहीं होने वाली कनेक्टिविटी की। और सबसे पास में मदुरई एयरपोर्ट जो है वो पड़ जाता है, पास में ही है, तो कोई समस्या ऐसी है नहीं है। अब यहाँ पे नॉलेज की बात करें, रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें लॉ से रिलेटेड, तो भाई ये बहुत सारे काम जो है इनोवेशन के तौर पर कर रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे CLAT के बेसिस पे ही एडमिशन होता है और ऑब्वियसली बात है एनएलयूज ही हैं, सो CLAT में हमें अच्छे परसेंट लेके आना है, अच्छी रैंकिंग लेके आना है, तब जाके हमें ये मिल सकते हैं एनएलयूज। और एक वीडियो में मैंने बताया भी था कौन सी रैंकिंग पे किसको हम टारगेट कर सकते हैं। चलिए हाईलाइट्स की बात करें तो 2012 एस्टैब्लिशमेंट ईयर है इनका एनएलयू त्रिची का, और तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में ये एस्टैब्लिश्ड है। 25 एकड़ का इनका कैंपस है जो यूजीसी के अप्रूवल के साथ, मतलब ग्रांट वगैरह यूजीसी इनको प्रोवाइड, प्रोवाइड कर देती हैं, और affiliation accreditation Bar Council of India का भी है, तभी तो लॉ कोर्सेज ये कंडक्ट करवा पाते हैं। फुल टाइम पार्ट टाइम बहुत सारे ये हाँ मोड ऑफ एजुकेशन प्रोवाइड करा रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पे 3 कोर्सेज एक स्ट्रीम में प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, अभी अवेलेबल है, बढ़ते चले जाएंगे वो तो कोई समस्या नहीं है। 138 करीब सीट्स हैं इन सारे कोर्सेज की यहाँ पे एक साथ एक ईयर में एडमिशन के लिए। स्कॉलरशिप्स बहुत सारी अलग-अलग प्रोवाइड की जाती, गवर्नमेंट फंडेड।
जो बच्चों को मिल जाती है। और फैकल्टी काउंट की बात करें तो 30 फैकल्टीज़ यहाँ पे अवेलेबल हैं 138 बच्चों के लिए। अच्छा है एन आई आर एफ की रैंकिंग तो इधर नहीं दी है, लेकिन India टुडे की रैंकिंग में 30वें नंबर पे है ये। ठीक ठाक एक रिव्यू हो सकता है, लेकिन प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, कुछ कह नहीं सकते भाई, है ना। चलिए रैंकिंग का है ना, ये तो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, रैंकिंग देने वाला इंस्टीट्यूशन प्राइवेट है, उस पर हम भरोसा ज़्यादा करते नहीं है, है ना। कोर्सेज और फी की बात कर ले भाई तो B A L L B ये इंटीग्रेटेड फाइव ईयर प्रोग्राम है, एक ही कोर्स है। इसकी लगभग पाँच लाख रुपए की ट्यूशन फी बताई है सारे ऑल टोटल फाइव ईयर्स की। और इसके लिए आपको पता ही है कि आपको क्या करना है, ट्वेल्थ क्लास मिनिमम 45% मार्क्स, जो कि एलिजिबिलिटी किसकी है, CLAT एग्जामिनेशन की, और इसमें अच्छी से अच्छी रैंक लेके आना, तब जाके आपको एन एल यू त्रिची मिल पाएगा। इसके अलावा एल एल एम, फिर भाई एल एल बी के बाद एल एल एम मास्टर्स करेंगे आप, और ये दो साल एक साल का कोर्स होता है, डिपेंड करता है आप कौन सा ले रहे हैं। अलग अलग तीन कोर्सेज यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। 55 के एक साल की फीस स्ट्रक्चर जो है वो बताई गई है, और वो देख लीजिएगा। इसके लिए क्या करना होता है भाई, CLAT ही देना है, ऑब्वियसली बात है। CLAT पीजी का एग्जाम होता है और उसमें आपको ग्रेजुएशन में मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए, और CLAT में अच्छी रैंकिंग लाएंगे तब जाके आपको यहाँ एडमिशन मिलेगा। बी कॉम एल एल बी भी वही सेम एक यू जी कोर्स ही है, जैसे बी ए एल एल बी है वैसे ही बी कॉम एल एल बी है, और सेम टू सेम स्ट्रक्चर उसका भी है, same to same eligibility criteria भी इसके रहने वाले हैं। स्कॉलरशिप जो हमने डिस्कस किया, देखिए यार हर कोई इतना अफोर्ड नहीं कर सकता, ऑब्वियसली बात है, लेकिन हाँ कम करने के लिए कुछ चीज़ें हैं तो स्कॉलरशिप गवर्नमेंट प्रोवाइड कराती है। और स्कॉलरशिप के लिए आपके पास नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल है, जहां आपको बहुत सारी अलग-अलग स्कॉलरशिप्स की जानकारी मिल जाएगी। ये स्कॉलरशिप जनरली मेरिट बेस्ड होती है, नीड बेस्ड होती है, कैटेगरी बेस्ड होती है, माइनॉरिटी से रिलेटेड होती है, है ना, चैलेंज, फिजिकली चैलेंज जो स्टूडेंट है उनके लिए होती है, स्पोर्ट्स फैसिलिटी या स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज़ के लिए भी बहुत सारी स्कॉलरशिप्स होती हैं। तो डिपेंड करता है कि आप किसको एलिजिबल है, किस स्कॉलरशिप के लिए, तो एक बार जाके ज़रूर चेक कर लीजिएगा वहाँ, ताकि आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल पाए और फीस पे वो आप कर पाएँ। इसके अलावा एक इम्पॉर्टेंट है जो पैरामीटर है किसी भी इंस्टीट्यूशन का, वो है प्लेसमेंट के रिकॉर्ड। जी हाँ, क्योंकि हम अपना टाइम और पैसा दोनों इन्वेस्ट करने वाले हैं और उसका क्या रिटर्न निकल के आ रहा है, ये इंपॉर्टेंट एक चीज़ हो जाती है। सो हमें अगर ट्रिची एन एल यू की बात करें तो यहाँ पे on an average salary package जो है बच्चों को छः लाख रुपए का प्रोवाइड किया गया। तो एवरेज ठीक है, मतलब ऑल टोटल जितने भी प्लेसमेंट हुए डिवाइड बाय जितने स्टूडेंट थे उसको डिवाइड कर दिया तो ऑल टोटल निकल के छः लाख का आया। लेकिन यहाँ हाईएस्ट पैकेज बारह लाख रुपए का गया। आप देखेंगे इंडियन ओवरसीज बैंक और पंजाब नेशनल बैंक, ये बैंक ही हैं, यहाँ कोई लॉ फर्म नहीं है जिन्होंने ऐसे पैकेजेस दिए हो। लेकिन बहुत सारे लॉ के कैंडिडेट जो है एस्पिरेंट्स वो चाहते हैं कि भाई हमें लॉ फर्म में थोड़ा सा हाँ मिल पाए ताकि हम ग्रूम कर पाएँ खुद को भी और हाँ अपनी पर्सनालिटी के साथ साथ अपनी प्रोफाइल को भी अच्छा कर पाएँ जो हमें प्रॉफिट दिला पाए। तो कोशिश अभी भी इनकी ये है, ये बहुत सारे लॉ फर्म्स को हाँ कनेक्ट करे हुए हैं, रिक्रूटर्स के तौर पे आते भी हैं, लेकिन हाँ ऐसा नहीं कि हाईएस्ट पैकेजेस जो है वो इनके द्वारा नहीं दिया गया फर्म्स के द्वारा। बाकी तो यार देखो फैसिलिटीज़ जो है वो इंस्टीट्यूशन प्रोवाइड कराते ही हैं ताकि ओवरऑल डेवलपमेंट हो जाए बच्चों का। जैसे हम बात करें मूट कोर्ट जो इंपॉर्टेंट है लॉ के कोर्स के लिए, साथ ही साथ यहाँ पे लाइब्रेरी जो आपको रिसोर्सेज मैनेज कराती है, प्रोवाइड करवाती है। इसके अलावा कैफेटेरिया, हॉस्टल, स्पोर्ट्स, जिम्नेजियम वगैरह ये सारी चीज़ें हैं एक पर्सनल डेवलपमेंट के लिए, ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए किसी बच्चे के। सो ये सारी की सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ प्रोवाइड हो जाती है, लेकिन ये बेसिक एमिनिटीज़ ही हैं, याद रखिए, ये यूटिलिटीज़ कहलाती है, ज़रूरी यही है कहना। हाँ, हम फैसिलिटीज़ नहीं बोल सकते, ये तो हमेशा ज़रूरी ही है ना, ये इनके बिना थोड़ी ओवरऑल डेवलपमेंट हो पाएगा। सो ये सारी चीज़ें आपको एन एल यू त्रिची में मिलने वाली है और ये पूरी वीडियो हम डिस्कस त्रिची के बारे में कर रहे थे, एन एल यू त्रिची की बात कर रहे थे। अगर आप भी लॉ करना चाह रहे हैं, इस इंस्टीट्यूशन से इसको टारगेट किया है, तो आपके लिए ये वीडियो था ही। अदरवाइज अगर आपकी प्रोफाइल पे बेस्ट आप जानना चाह रहे हैं कि क्या बेस्ट होगा आपके लिए, तो नीचे Profile Analysis Form भी मिल जाएगा, जिसको फिल करके जानकारी आप ले सकते हैं। तो भाई अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.